प्रस्थ। महिला सबका देखिएगा ना, सैंडल रहता है। हैंग लेके सैंडल, डेढ़ कुंटल की महिला रहेगी ऊपर सैंडल पहन लेगी, जिनको जाते कि उनका उंगली धंस के अंदर चल जाएगा, बेचारा खोजेगा मेरा उंगलियाँ कहाँ गया, तो भाभी जी दाब दी है, अंदर घुस गया। अब दो टाइप की यांत्रिक तरंग होती है। अब स्टार्ट है आप लोग अनुप्रस्थ और अनुदैर्घ्य पढ़ने के लिए। देखिए, अगर उठा उठा के चलेगा तो अनुप्रस्थ कहलाएगा। जैसे घोड़ा चलता है, देखते हैं टक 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 उठा के चलेगा, घोड़ा चलता है तो उठ के चलता है। केचुआ को देखें, केचुआ को मान के चलिए, घोड़ा को कहिएगा कि तुम यहाँ से यहाँ चले आओ, तो घोड़वा कैसे चलेगा? टक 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 ऐसे भागेगा, तो वो क्या हो गया? अनुप्रस्थ हो गया। लेकिन केचुआ को कह दीजिएगा कि तुम केचुआ यहाँ से वहां जाओ तो कैसे जाएगा? एक बार आएगा, एक बार पचकेगा, फिर ऐसे घुसेगा, ऐसे ऐसे चलेगा केचुआ, मतलब फूलेगा पचकेगा, फूचेगा पचकेगा, फूल, इस तरीका। तो यही दोनों में अंतर होता है। जैसे आदमी कैसे चलता है, आदमी भी अनुप्रस्थ होकर चलता है, और जैसे घोड़ा चलता है वैसे ही तो आदमी चलता है। आदमी कैसे चलता है? आदमी अनुप्रस्थ की तरह चलता है। घोड़ा कहीं का आंसरो नहीं देता है, सब बोका है सब। अनुप्रस्थ चलता है आदमी, अनुप्रस्थ चलता है, ठीक है, अनुप्रस्थ चलता है। चलिए, आदमी को अनुदैर्घ्य चलते देखें, देखिए बताते कब चलता है। जब आदमी का चप्पल टूट जाता है ना, हवाई चप्पल पहने का चप्पलवा टूट जाएगा, चाहे महिला का सैंडल टूट जाएगा, तो, तो अब वो खटर खटर नहीं चल पाएगी, ऐसे नहीं चलेगी, अब वो अजीब चलेगी, अनु अनुदैर्घ्य ऐसे घसीट के, ऐसे घसीट के चलती है। तो जब कभी भी चप्पल टूट जाए तो आदमी कैसे चलने लगता है? अनुदैर्घ्य चलने लगता है। तो चलता कैसे? अनुदैर्घ्य। अगर घसीट घसीट के चले तो अनुदैर्घ्य चलेगा, और टपाटप भागे तब अनुप्रस्थ चलेगा, टपाटप भागेगा तो अनुप्रस्थ चलेगा, टपाटप भाग गया तो अनुप्रस्थ। महिला सबका देखिएगा ना, सैंडल रहता है, हैंग लेके सैंडल, उस सैंडल से जिनको जांत देंगी सब ना, उनके पैर में कैंसर हो जाएगा, समझा? दूर रहिएगा। एगो तो उसकी डेढ़ कुंटल की महिला रहेगी ऊपर सैंडल पहन लेगी, जिनको जाते कि उनका उंगली धंस के अंदर चल जाएगा, बेचारा खोजेगा मेरा उंगलियां कहाँ गया, तो भाभी जी दाब दी है, अंदर घुस गया, अब जमीन के जा, फुर्सत उंगली गया। तो अनुप्रस्थ और अनुदैर्घ्य में अंतर आप समझ में आ गया होगा। देखिए, अनुप्रस्थ तरंगे चलने के लिए, अनुप्रस्थ तरंगे चलने के लिए उसको अपना पैर जमाना पड़ेगा। अब पैर जमाएगा तब पैरवा उठाएगा, तभी ना अनुप्रस्थ तरंगे हो पाएगा। ये हमेशा किसी चीज के ऊपर चलती है। आप कहेंगे क्या Khan Sir पगला गए, द्रव द्रव पे कैसे चलेगा? हाँ, आदमी पानी पे कैसे दौड़ेगा? अरे बकलुलवा, मेढक को देखना दौड़ जाता है, मेढक जो होता है वो दौड़ जाता है, मेढक पानी पर दौड़ जाता है। बचपन में ईंटा छिछलाए हैं, ऐसे ईंटा लेके अब पानी पे ऐसे मारते तो तिरछा ऐसे, तो ईंटवा छिछिल जाता था, ऐसे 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 भाग जाता था, तो ईंटा ऐसे ऐसे छिछिल जाता था कि नहीं पानी पे। तो बचपन में तो आदमी एक झोला, हम लोग स्कूल से छुट्टी होता था, पानी लगा रहता, बाढ़ आता था, तो एक झोला पतला पतला चिप्पी लेके जाते थे लोग, झोला में से निकालते थे, चल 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 चल, ऐसे छिछलाते थे, गिनते थे, तुम्हारा कितना बार, आठ बार, नौ बार, तीन बार, कबो को घप से अंदर ही चल जाता था। तो पानी के ऊपर भी पॉसिबल है, हवा में अनुप्रस्थ नहीं हो पाता है। हवा में कैसे चलिएगा, ऐसे ऐसे पैर रखेंगे हवा में, कहेंगे रुक रुक ही जैसे कूद जाते हैं। हवा में अनुप्रस्थ नहीं जा पाता आदमी, हवा में अनुप्रस्थ नहीं जा पाता है। हवा में कैसे जाता है? अनुदैर्घ्य, ये चला गया। हवा में ऐसे लहरिया के मारिएगा, ये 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 देख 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 देख, हवा में कैसे मारेंगे? अनुदैर्घ्य, हवा में अनुदैर्घ्य। चलिए देखिए, तो देखिए ये किसी चीज के ऊपर जाता है, जबकि अगर आप इसको देखेंगे ना तो ये क्या होगा, देखिए पानी में देखिएगा, पानी के अंदर मछली कैसे जाती है? पानी के अंदर मछली ऐसे ऐसे भागती है। पानी के अंदर मछली कैसे भागेगी? अरे यार बोलना यार, पानी के अंदर मछली कैसे भागेगी? दो नंबर अनुदैर्घ्य, ठीक है, अनुदैर्घ्य भागेगी। तो पानी के अंदर अनुदैर्घ्य भागेगी, पानी के अंदर अनुदैर्घ्य भागेगी। कोई ठोस लोहा का इतना मोटा परत है, उसको झन्न से मारिएगा तो उसके अंदर तरंगे कैसे जाएंगी? उसके अंदर तरंगे किस तरह से गुजरेंगी? तो अनुदैर्घ्य जाएंगी। तो द्रव और गैस के अंदर अंदर अगर जाना हुआ तो अनुदैर्घ्य हो जाती है, अंदर अंदर जाना हुआ तो अनुदैर्घ्य हो जाती है, और किसी चीज के ऊपर ऊपर जाना हुआ तो अनुप्रस्थ हो जाती है। रे बबुआ देख इधर देख, देखो अगर पानी के अंदर बोलिएगा बुलबुल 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 बुलबुलवा, तो पनिया के अंदरवा निकलेगा कौन चीज? पानी के अंदर अनुदैर्घ्य, ठोस के अंदर अनुदैर्घ्य, गैस के अंदर अनुदैर्घ्य, लेकिन पानी के ऊपर अनुप्रस्थ, ठोस के ऊपर अनुप्रस्थ। तो ध्वनि तरंगे तीन कंडीशनों में अनुदैर्घ्य हो जाती हैं और इन दो कंडीशनों में अनुप्रस्थ हो जाती हैं। तीन कंडीशन में अनुदैर्घ्य और दो कंडीशन में अनुप्रस्थ। तो मास्टर साहब लोग लड़का लोग को पढ़ा दिया है कि तीन गो का वैल्यू ज्यादा होता है, तुम मार देना अनुदैर्घ्य। अरे बबुआ तो भाई दो गो को तुम छोड़ देगा, ये फिजिक्स है, कोनो लोकसभा का बैठक नहीं हो रहा है कि तीन आदमी बोल दिया हाँ, दो आदमी नहीं बोला ना, तो इनकर कोनो वैल्यू नहीं। फिजिक्स है, इसमें पॉइंट दर पॉइंट का वैल्यू है। तो ध्वनि तरंगे अनुदैर्घ्य के साथ साथ अनुप्रस्थ होती हैं, इसलिए जब भी एग्जाम में आएगा तो आंख नाक कान खोल के रहिएगा।